Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने सेकंड चैप्टर के क्वेश्चन 25 तक complete कर लिए थे, आप लोगों ने याद भी कर लिए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज 26 क्वेश्चन से। राजस्थान के कितने क्षेत्र बागड़ के नाम से जाने जाते हैं? राजस्थान के कितने क्षेत्र बागड़ के नाम से जाने जाते हैं? तो यहाँ पर दो क्षेत्र जाने जाते हैं, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, पिलानी के पास नरहड़ क्षेत्र को क्या कहा जाता है? पिलानी के पास जो नरहड़ क्षेत्र है इसको कहा जाता है बागड़ क्षेत्र। ठीक है, तो बागड़ क्षेत्र में ही डूंगरपुर, बांसवाड़ा और पिलानी के पास जो नरहड़ क्षेत्र है इनको मिलाकर बागड़ का क्षेत्र कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, मरु प्रदेश को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? मरु प्रदेश को वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? तो इसे हम मारवाड़ के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है 29, मंडोर पर 7वीं शताब्दी में किसका शासन था? मंडोर पर 7वीं शताब्दी में किसका शासन था? तो यहाँ गुर्जर प्रतिहार का शासक था। गुर्जर प्रतिहार वंश के जो लोग थे उनका शासन था मंडोर पर 7वीं शताब्दी में। कोटा बूंदी का क्षेत्र वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? कोटा बूंदी का क्षेत्र वर्तमान में जानते हैं हाड़ौती क्षेत्र के नाम से। तो दो क्षेत्र हमने पढ़े, बागड़ क्षेत्र, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, और वहीं पर कोटा बूंदी का क्षेत्र को हाड़ौती क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। कोटा बूंदी पर प्राचीन काल में किस जनजाति का शासन था? कोटा बूंदी पर प्राचीन काल में किस जनजाति का शासन था? तो यहाँ मीणा जाति के लोग रहते थे। बूंदी नामकरण किसके नाम पर पड़ा? बूंदी नामकरण किसके नाम पर पड़ा? तो देखिए, बूंदा मीणा के नाम पर बूंदी नाम पड़ा। क्वेश्चन नंबर 33 है, जयपुर के आसपास का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? जयपुर के आसपास का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? तो इसे जानते थे डूंडाड़ क्षेत्र। कछवाहा वंश से पहले डूंडाड़ क्षेत्र में किसका शासन था? तो यहाँ पर मीणा और बड़ गुर्जर रहते थे। नेक्स्ट देखिए, मेवाड़ पर किस वंश का शासन रहा? मेवाड़ पर किस वंश का शासन रहा? तो यहाँ पर गुहिल और सिसोदिया वंश का शासन रहा। नेक्स्ट है, अलवर भरतपुर का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? अलवर भरतपुर का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मेवात क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। मेवात क्षेत्र में किस जनजाति का आधिपत्य था? मेवात क्षेत्र में किस जनजाति का आधिपत्य था? तो देखिए, मेवात क्षेत्र है तो यहाँ पर मेव जाति रहते थे।
मेव जाति का प्रसिद्ध नायक कौन था? मेव जाति का प्रसिद्ध नायक कौन था? तो प्रसिद्ध नायक था हसन खां मेवाती। तो अब आपको ये क्वेश्चन आंसर जो है वो बहुत ही आसान लग रहे होंगे, क्योंकि आप लोगों ने चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ लिया था और अब ये आपकी एक तरीके की रिवीजन हो रही है। हसन खां मेवाती किस युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा था? हसन खां मेवाती किस युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा था? तो वह खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा था। प्रतापगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? प्रतापगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? इसे कांठल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। ठीक है, प्रतापगढ़ को कांठल के नाम से जानते थे। झालावाड़ क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? झालावाड़ को मालवा के नाम से जाना जाता है। झालावाड़ को मालवा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है 42 क्वेश्चन, शेखावाटी क्षेत्र में कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं? शेखावाटी क्षेत्र में कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं? तो इसमें चूरू, सीकर और झुंझुनू, ये तीनों ही क्षेत्र आते हैं शेखावाटी क्षेत्र में। ब्यावर और अजमेर क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? ब्यावर और अजमेर क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मेरवाड़ा के नाम से जाना जाता है। तो देखिए क्वेश्चन आंसर जो हैं वो इसी तरीके के एग्जाम में पूछे जाते हैं, कहीं बाहर से नहीं आते हैं, इन बुक से ही आते हैं। हम यहाँ पर पढ़ते हैं जब सोचते हैं हमें ये भी आता है ये भी आता है, लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं जब हमारे पास बहुत सारा मैटर इकट्ठा हो जाता है। इसीलिए धीरे-धीरे इनको याद करना स्टार्ट कीजिए। क्वेश्चन आंसर बहुत ही आसान पूछे जाते हैं एग्जाम में, बस थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है जिस वजह से हम गलत टिक कर देते हैं। तो आज आपका ये चैप्टर जो है सेकंड complete होता है। नेक्स्ट हम थर्ड चैप्टर को करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.